Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि NEET 23 का अभी Exam होने के बाद answer key कब तक आएगा और Result कब तक आने की पॉसिबिलिटी है, इसकी Counseling कब तक start हो जाएगी और Session कब start हो सकता है mbbs के लिए। तो इसमें हम सारी पॉसिबिलिटीज के बारे में बात करेंगे एनटीए का प्रीवियस ईयर का डाटा देखते हुए। तो मैं आपको यहां पर एक्सपेक्टेड डेट बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि एनटीए ने प्रीवियस ईयर में कौन-कौन सी डेट को क्या-क्या इवेंट किया था। तो सबसे पहले हम प्रीवियस ईयर पर एक बार नजर डाल लेते हैं, क्योंकि ये इस पर काफी ज्यादा इफेक्ट डालता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसमें NEET 2019 में, NEET 2019 में जब नीट का Exam हुआ था 5 मई 2019 को, यानी कि 5 मई 2019 को Exam हुआ था। answer key इसकी release हो गई थी 30 मई 19 को। इसके बाद Result आया था इसका 5 जून 19 को और Counseling start हो गई थी 19 जून 19 को और इसमें Session start हो गया था 31 अगस्त 2019 को। उस समय Counseling के लिए भी ज्यादा समय नहीं लगता था Result आने के बाद में, और Exam होने के तकरीबन एक महीने बाद Result आ जाता था। लेकिन 2020 में ये थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया, क्योंकि वो सिचुएशन ही ऐसी हो गई थी कोरोना के कारण। तो इसमें जो Exam हुई थी वो 13 सितंबर 2020 को हुई थी और answer key release हुई थी 26 सितंबर 2020 को। इसके बाद Result आ गया था 16 अक्टूबर 2020 को और Counseling स्टार्टिंग डेट थी वो 28 अक्टूबर 2020। Session start हो गया था 31 दिसंबर 2020। इसके बाद में अगर हम 21 की बात करें तो 21 में Exam तो हालांकि फिक्स हुआ था जुलाई में, लेकिन कोरोना के कारण फिर ये पोस्टपोन हुआ था और 12 सितंबर 21 को ये Exam हुआ था 21 का। इसके बाद 15 अक्टूबर 21 को इसकी answer key release हुई थी और 1 नवंबर 21 को Result आया था और Counseling इसकी start हुई थी 17 जनवरी 22 को। इसमें एक इश्यू हो गया था, ईडब्ल्यूएस का सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, तो उसके regarding ये थोड़ा सा इश्यू आ गया था और Counseling लेट हो गई थी। फिफ्टीन, फोर्टीन फरवरी 21 से ये बैच start हुआ था। ये बैच थोड़ा लेट start हुआ था, इसलिए ये लेट बैच start होने से आगे वाले बैच भी इनमें थोड़े-थोड़े लेट start हो रहे हैं। हालांकि इनमें दो-दो तीन-तीन महीने कवर किए जा रहे हैं ताकि पहले वाले रूटीन में ये Session start होना आ सके।
अब 22 की बात करें पिछली साल की, तो 22 का जो Exam हुआ था वो 17 जुलाई 22 को हुआ था और इसमें answer key 31 अगस्त 22 को आ गई थी और इसमें Result 7 सितंबर 22 को आया था। इसके बाद जो Counseling स्टार्ट हुई थी वो 10 अक्टूबर 22 को हुई थी और 14 नवंबर से Session start हो गया था। अब हम इसमें एक चीज देखते हैं यहाँ कि ये जो Session start हुआ था 14 फरवरी को हुआ था और यहाँ ये 14 नवंबर को स्टार्ट हुआ, तो यहाँ तीन महीने कवर किए गए हैं। थ्री मंथ्स ये एडवांस किया गया है पिछले साल 21 से 22 में थ्री मंथ्स एडवांस किया गया है और ये एडवांस इस बार भी होगा ताकि अगली बार रूटीन में आ सके, Counseling सही समय पर हो। इसके बाद जो स्टूडेंट mbbs करते हैं उसमें इंटर्नशिप सही टाइम पर हो, क्योंकि इंटर्नशिप की जो लास्ट डेट पहले हुआ करती थी वो थर्टी फ़र्स्ट मार्च तक काउंट किया करते थे, उसके बाद में पीजी का Exam हुआ करता था, तो उसी रूटीन में आ सके इसके लिए ये दो तीन महीने दो तीन महीने एडवांस किया जा रहा है। अब इस साल Result कब आ सकता है और कब Counseling स्टार्ट हो सकती है? तो नीट का Exam तो इस बार हो चुका है, हम जानते हैं कि NEET 23 का Exam तो हो चुका है, लेकिन मणिपुर में वायलेंस के कारण मणिपुर स्टेट का Exam अभी तक कंडक्ट नहीं हुआ है। मणिपुर स्टेट का Exam अभी तक कंडक्ट नहीं हुआ है। वहाँ सिचुएशन ठीक होंगी तभी Exam कंडक्ट होगा। अगर जल्द ही सिचुएशन ठीक हो जाती है तो Exam जल्द हो जाएगा, लेकिन थोड़ा समय लगता है तो समय भी लग सकता है इसमें। लेकिन इसमें ज्यादा Result डिले होने की पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि रीजन ये है कि अगर ये Exam थोड़ा लेट होता है तो मणिपुर स्टेट के जो कैंडिडेट होते हैं वो 8000 समथिंग होते हैं, 8000 समथिंग इस बार होंगे, ये इतने कैंडिडेट होंगे। तो 8000 कैंडिडेट की Exam लेना इतना असंभव नहीं है एनटीए के लिए। वो Exam लेके तीन या चार दिन में Result आउट कर सकता है। जैसे पिछली बार का हम Exam ले 22 का, तो 22 में एक बार नीट हो गया था, लेकिन छह सेंटर पर री नीट हुआ था। 22 में सिक्स सेंटर पर री नीट हुआ था और वो री नीट 4 सितंबर को हुआ था। वो री नीट 4 सितंबर को हुआ था और सबका Result 7 सितंबर तक आ गया था। तो जब 4 सितंबर को री नीट होकर के 7 सितंबर को Result आ सकता है, तो मणिपुर स्टेट के स्टूडेंट का Exam लेकर के तीन या चार दिन में Result लेना देना एनटीए के लिए कोई बड़ी भारी बात नहीं है इसमें। तो मैं सोचता हूँ जैसे ही वहाँ पर हालात ठीक हो जाएँगे उसके बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, उसकी वजह से इतना Result डिले भी नहीं होगा। अब हम बात करते हैं कि एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है इसकी, क्योंकि ये हमारे लिए जानना जरूरी है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स की प्लानिंग भी होती है आगे क्या करना है क्या नहीं करना है। किसी को ड्रॉप लेना है, बॉर्डर लाइन के ऐसे स्टूडेंट भी हैं जिनको ऐसा हो रहा है कि हमें ड्रॉप लेना है या फिर हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार की इन सबको देखते हुए मैं आपको यहाँ पर एक एक्सपेक्टेड डेट बता देता हूँ कि क्या हो सकती है। हालाँकि ये एग्जैक्ट तो नहीं है क्योंकि फ्यूचर को कोई प्रेडिक्ट तो नहीं कर सकता है, एग्जैक्ट डेट तो नहीं बता सकते, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक्सपेक्टेड डेट बता सकता हूँ कि इसके नजदीक हो सकता है एनटीए के प्रीवियस ईयर को देखते हुए कि इतना समय Result में लग सकता है, इतना समय answer key रिलीज में लग सकता है, इतना समय Counseling start होने में लग सकता है, Result इतने समय में आ सकता है। तो ये मैं आपको पॉसिबिलिटी यहाँ बता देता हूँ। तो देखो सेवन मई को Exam हो चुका है, ये सबको पता है, और Manipur का भी हम ऐसा मान रहे हैं कि ये Exam जल्द ही हो जाएगा। इसके बाद इन सबको देखते हुए answer key रिलीज की date third week of June 23 हो सकती है, यानी कि answer key थर्ड वीक, जून के थर्ड वीक में answer key आ सकती है NEET 23 की, ये एक्सपेक्टेड डेट है। इसके बाद Result डेट, Result आ सकता है जून लास्ट वीक में, जून लास्ट वीक में Result आ सकता है NEET 23 का। Counseling start हो सकती है जुलाई लास्ट वीक में। ये एक महीने का समय इसलिए अभी लिया जा रहा है क्योंकि Session को सही रूटीन में लाने के लिए थोड़ा समय बचता है। तो जब Session start होगा तो सितंबर से होगा, सितंबर की किसी भी डेट को हो सकता है, 14, 15, 20 किसी भी डेट को हो सकता है। तो इस डेट को अगर ये Session start होता है तो हम मानते हैं कि Counseling जुलाई लास्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगी, ऐसा मानना है, पॉसिबिलिटी है, एग्जैक्ट नहीं है ये। इसके अकॉर्डिंग हम प्लानिंग कर सकते हैं कि इसके नियर बाई ये डेट हो सकती है Result डिक्लेयर की, answer key की, Counseling start होने की। तो ये जो भी पॉसिबिलिटी थी मैंने आपको बता दी है और इसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं ताकि स्टूडेंट को इनसे हेल्प मिल सके। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।